फर्स्ट इंडिया अपना खास शो विधानसभा लेकर आप पहुंचा है Sardarshahar विधानसभा क्षेत्र।
वो सीट जहां पिछली बार कांग्रेस ने जीत हासिल की और फिर उपचुनाव में भी वापस आई कांग्रेस।
इस बार बीजेपी, कांग्रेस या कोई और, किसके लिए सीट को जीतना होगा आसान और किसके लिए होगी चुनौती,
किसके मुद्दे में है कितना दम,
ये जानने के लिए आप पहुंचे हैं हम।
मैं तृप्ति, विधानसभा में इस बार जनता किसकी करेगी सीट पक्की,
मैं डिंपल। और विधानसभा में इस बार जनता किसकी करेगी छुट्टी,
यही जानने के लिए फर्स्ट इंडिया लेकर आया अपना खास शो विधानसभा।
आरंभ है प्रचंड, तो चलिए करते हैं शुरुआत। चूरू की Sardarshahar विधानसभा सीट, जहां पर हर बार से कांग्रेस का वर्चस्व एक तरह से 80 प्रतिशत ज्यादा रहता है, बीजेपी का कहीं ना कहीं कम ज्यादा। लेकिन इस बार चुनावी गणित थोड़ा बदल सकता है, चुनावी साल है और हर पार्टी अपने तरीके से जोर आजमाइश पर और अपने अपने तरीके से वोट बटोरने की कोशिश यहाँ पर कर रही है। और लगातार, क्योंकि बजट घोषणाएं भी कई हुई, कई तरह के काम भी हुए, लेकिन जमीनी स्तर पर फर्स्ट इंडिया उतरा ताकि ये जानेंगे कि जनता को राहत देने वाली घोषणाएं कितनी, वाकई कितने काम जमीन पर देखने को मिले और कितने काम अभी तक अधूरे हैं जिनसे अभी तक जनता को राहत नहीं पहुंची।
बिल्कुल, तो इसकी शुरुआत करते हैं, शो की शुरुआत करते हैं। और जैसा कि कहा कि कांग्रेस की विश्वस्त सीट मानी जाती है ये वाली, तो इस बार शुरुआत कांग्रेस से ही करते हैं। और आपसे मैं ये जानना चाहूंगी, जितने भी काम जनता की राहत के लिए यहाँ पे जो घोषणाएं हुई बजट में, वो धरातल पर कितनी है और जनता को कितनी राहत दे रही है?
लगभग जो भी है, जो मुख्यमंत्री जी की योजनाएं हैं वो 80 परसेंट धरातल पे उतर रही है और लोगों को अच्छा लाभ मिल रहा है। पाँच सौ रुपये में सिलेंडर मिल रहा है, पच्चीस लाख ये बीमा योजना है, स्वास्थ्य बीमा योजना है, दो हज़ार यूनिट है जो किसानों को है जो ट्यूबवेल में मिल रही है फ्री, और दो सौ यूनिट दो महीने में जो बिजली का बिल है जो कम हो रहा है।
चलिए डिम्पल, तो ये कहना है कि जो भी बजट में मिला वो धरातल पर जरूर है। इसका जवाब जरा जानिए और पूछिए कि क्या सच में ऐसा है, लोगों को यहाँ पर राहत है या नहीं।
देखिए बिल्कुल, यहाँ पर कई तरह से पार्टी से भी लोग मौजूद हैं, आम जन भी यहाँ पर मौजूद है और यहाँ से ही पूछना चाहेंगे क्योंकि देखिए बजट में घोषणाएं हुई, बिजली को लेकर हो, गैस को लेकर हो, मुख्यमंत्री गहलोत ने जो रियायतें दी हैं उसको लेकर वाकई कितनी जनता में राहत है और कौन सी ऐसी कमियां हैं जो वाकई अभी स्तर पर देखने को मिल रही है?
जो पुरानी योजनाएं चल रही थी, भारतीय जनता पार्टी की योजनाएं चल रही थी, वो योजनाएं हैं, लेकिन ये राहत कैंप के नाम पर भी लोगों के साथ धोखा किया जा रहा है। अलग से कोई योजना नहीं है। पहले से पीपीओ था पेंशन के लिए, अगर उनको बढ़ाना होता था उसी में बढ़ाया जा सकता था। बिजली के बिल में अगर के एन ओ नंबर है, उससे पहले भी अगर पचास यूनिट दी गई थी तो अभी दी जा सकती थी। बिजली के बिल में फ्यूल चार्ज बढ़ा करके उल्टा किसानों को, गरीब लोगों को नुकसान पहुंचाने का काम किया है।
यहाँ जो जो भी घोषणाएं हुई है, जैसे अस्पताल था उसका नाम उप जिला अस्पताल कर दिया, स्कूलें थी माध्यमिक विद्यालय को नाम उच्च माध्यमिक विद्यालय कर दिया, न उसमें विद्या कक्षा कक्ष है, न उसमें अध्यापक है। अभी जो लंपी के लिए गायों का, मेरे यहाँ Sardarshahar क्षेत्र में बयालीस हजार गायें मृत्युग्रस्त हुई थी लंपी के अंदर।
देखिए, तरह तरह की बातें तृप्ति यहाँ पे सुनाई दे रही है और एक बात जो कि घोषणाएं हुई तो है लेकिन जमीनी स्तर पर वो घोषणाएं लागू नहीं हुई है, वो जनता ने देखी नहीं है। साथ ही साथ एक और चीज मैं ऐड करना चाहूंगी कि माध्यमिक को उच्च माध्यमिक स्कूल बनाने की बात कही, लेकिन साथ ही साथ जो अंग्रेजी माध्यम स्कूल है जो खोली है सरकार ने, उसको लेकर क्या है पूछना चाहेंगे कि वाकई वो जमीनी स्तर पर काम उनका शुरू हुआ है या फिर अभी भी उनमें कोई ना कोई कमी रह रही है।
कांग्रेस लगातार कह रही है कि यहाँ पर विकास हुआ है, विकास हुआ है तो जनता को क्यों नहीं दिख रहा और क्यों विपक्ष के पास वो मुद्दे हैं जिससे वो आपको घेर रहे हैं लगातार? स्कूलों की बात करें या चिकित्सा सेवाओं की बात करें, दोनों में ये कहा जा रहा है कि भाई कथनी और करनी में फर्क है, घोषणाएं तो कर दी लेकिन ना तो स्कूलों में शिक्षक है ना ही जगह है, तो उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, मैं मेरे काबिल दोस्त मधुसूदन जी की बात से डिनॉय करता हूँ। मैं अभी परसों बैंक में था, पीएनबी बैंक में, और मुझे बैंक के अधिकारी ने बताया कि आज वो लंपी वाले केसेस में बहुत सारे फंड्स में लोगों के पैसे हैं अकाउंट्स में। आ, सारी चीज़ें धरातल पे आ रही है, समय लगेगा, एक जून से शुरू हुआ है। बिजली के बिल भी आ रहे हैं लोगों के कम होके। 25 लाख रुपए की मुख्यमंत्री जी ने जो घोषणा की है चिरंजीवी बीमा योजना, वो धरातल पे आज गरीब आदमी अपने इलाज बड़े आराम से और बड़े सुकून से अपने गहने और अपनी ज़मीनें गिरवी रख के नहीं करवा रहा है।
देखिए डिम्पल, कह सकते हैं लगातार आरोप और प्रत्यारोप का जो सिलसिला है वो जारी रहेगा, लगातार ये कहना कि भाई आर पार की लड़ाई है वो जारी रहेगी। लेकिन जरा इनसे पूछिए कि आखिर आगामी चुनाव को लेकर इनके कौन से मुद्दे हैं जिनसे वो जनता से वोट की अपील करने वाले हैं, कौन से मुद्दे जिनसे जनता को राहत मिली और इन्हें वोट मिलेगा?
देखिए तृप्ति, जैसा कि बजट घोषणाओं में सबसे एक तरह से कह सकते हैं ऊपर जो टॉप दो बातें थी, एक तो चिरंजीवी बीमा योजना, साथ ही साथ महंगाई राहत कैंप, बिजली को लेकर और गैस में जो रियायतें दी थी उसको लेकर इस बार कांग्रेस के पास बड़ा मुद्दा भी है वोट मांगने के लिए। लेकिन यहाँ पर आम लोग भी मौजूद हैं, इनसे भी पूछना चाहेंगे कि वाकई क्या जनता को इनसे राहत मिली है और किसी भी पार्टी की तरफ बात ना करके ये बताइए वाकई जनता को इससे राहत पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही है।
देखिए मैडम, हमारा खुद का यहाँ Sardarshahar विकास मंच है जो गैर राजनीतिक संगठन है। सबसे पहले तो मानना चाहूँगा जो हमारी सबसे बड़ी यहाँ समस्या है ट्रॉमा सेंटर की। आज तारानगर हमसे बहुत छोटा है, चूरू जिले के अंदर ऐसा एक भी ये हॉस्पिटल नहीं है जहाँ ट्रॉमा सेंटर नहीं है, लेकिन Sardarshahar के अंदर मेगा हाईवे है। यहाँ रोज़ के चार या पाँच एक्सीडेंट होते हैं, उनको तुरंत बीकानेर रेफर किया जाता है, बीकानेर रतन डूंगरगढ़ नहीं पहुंच पाते, यानी कि उन लोगों को बीच में जान गंवानी पड़ती है। दूसरा सबसे बड़ा यहाँ जो मुद्दा है भ्रष्टाचार का।
यहाँ बिना पैसे के पत्ता तक नहीं हिलता, खुली लूट मचा रखी है, चाहे प्रशासन हो, चाहे तहसील विभाग हो, चाहे पंजीयन विभाग हो, और चाहे मतलब कोई नकेल वगैरह कुछ नहीं है। चौथा मुद्दा उठाऊंगा मैं भूमाफियों का। आपको मैं बता दूं कि Sardarshahar की आपको जगह नहीं मिलेगी जहां भूमाफियों ने फर्जी पट्टे फिट कर करके कम से कम एक हज़ार बीघा ज़मीन को तो नगर पालिका की ज़मीन सिवायचक जो ज़मीन है उसके ऊपर भूमाफियों ने कब्जे कर रखे हैं, गौशाला की ज़मीनों पर कब्जे कर रखे हैं, भीड़ की ज़मीन है उनको सात सौ करोड़ की ज़मीन आपके पास में ही है, उस उस ज़मीन को खुर्द-बुर्द करने पे सारे उतारू है।
देखिए तृप्ति, यहाँ पर जो दो बातें बड़ी निकलकर सामने आई, पहली तो भू माफियों को लेकर, भ्रष्टाचार को लेकर, और दूसरी बात जो मेगा हाईवे है उसके ऊपर अगर किसी गंभीर स्थिति में कोई व्यक्ति है, अगर एक्सीडेंट यहाँ पर इतने होते हैं उसको लेकर अगर किसी का जीवन नहीं बचाया जा सकता क्योंकि हॉस्पिटल नहीं है उतनी दूरी पर, तो उसको लेकर बोलिए कि अलग तरह की घोषणाएं तो हो ही रही है, लेकिन साथ ही साथ उस बीच में भी कोई हॉस्पिटल बनना जरूरी है ताकि इमरजेंसी में किसी को वहां पर लेकर जाया जा सके और किसी का जीवन बचाया जा सके।
बिल्कुल, ये बात जो कही है वो कहीं ना कहीं सही है। मेगा हाईवे लगातार एक्सीडेंट्स वहाँ पर होते हैं, तो यहाँ पर अस्पताल की व्यवस्था क्यों नहीं है? और अगर कोई इंसान बीमार होता है या उसको कुछ होता है, एक्सीडेंट होता है, उसे इतना दूर जाना पड़ता है, इसको लेकर जवाब दीजिए। और भ्रष्टाचार को लेकर जनता भी घेर रही है कांग्रेस को, तो उसको लेकर जवाब दीजिए।
Sardarshahar की जो भी चिकित्सा व्यवस्था है वो हम मानते हैं कि यहाँ पर आधी अधूरी रही है और इसका खामियाजा भी आम जनता को भुगतना पड़ा है। लेकिन अभी हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत ने उपचुनाव के अंदर यहाँ उप जिला अस्पताल बनाने की घोषणा की और उसकी स्वीकृति भी मिल गई है, तो अब आने वाले समय में यहाँ सुविधा उपलब्ध हो जाएगी।
चलिए, ये कहा जा रहा है कि घोषणा में अस्पताल आ चुका है, लेकिन अब वो धरातल पर कब आएगा वो भी देखना होगा। जरा इनसे ये पूछिए कि और कौन से लूप होल्स हैं जो इन्हें विपक्ष में नजर आ रहे हैं और उन पर ये काम करेंगे, जनता को उम्मीद हो कि ये काम करेंगे और इन्हें वोट जरूर मिलेगा।
देखिए बिल्कुल तृप्ति, लगातार क्योंकि देखिए चुनावी साल है, कुछ समय में विधानसभा चुनाव भी होंगे और ऐसे में जो पार्टियां हैं लगातार अपने तरीके से हर प्रयास करती है कि जितने भी उनके चुनावी वादे हैं वो जमीनी स्तर पर पूरे हों। यहाँ पर भी हम पूछना चाहेंगे कि वाकई ऐसे कौन से योजनाएं, ये अभी कुछ देर पहले इन्होंने बताया कि जो पुरानी योजनाएं थी भाजपा की उन्हीं का नाम बदल बदल कर कांग्रेस जमीनी स्तर पर उनको लागू कर रही है, उनकी घोषणाएं कर रही है। तो ऐसी कौन सी योजनाएं भाजपा के पास जिनके दम पर वो आगे वोट मांगने वाली है जनता से?
कोई राहत नहीं मिल रही है। बिजली के बिल में जो राहत मिल रही है, आप स्थायी शुल्क देखिए, पहले 25 पैसे यूनिट था और अब कितने रुपए यूनिट है। ये हिडन चार्जेस चार्ज करते हैं, कोई जनता को राहत नहीं मिल रही है।
तो देखिए बिल्कुल साफ तौर पे तृप्ति, ये कह देना, इतनी बड़ी बात कह देना कि अब तक जिन घोषणाओं के दम पर कांग्रेस चुनावी वादे कर रही है और कह रही है कि उनके दम पर इस बार वोट मिलेगा, वो घोषणाएं अभी तक जमीनी स्तर पर लागू नहीं है। पूछिए जरा इसमें कितना सच है और कितना झूठ है।
बिल्कुल, जिन घोषणाओं की बात हर जगह की जा रही है, जिन घोषणाओं की बात बजट से मतलब मुख्यमंत्री जी ने जो सौगातें दी हैं उसको लेकर लगातार घेरा जा रहा है, ये कहा जा रहा है कि कोई राहत नहीं है, तो इसको लेकर क्या कहेंगे, राहत है या नहीं है Sardarshahar वासियों को?
ऐसा है मैडम, सर्वप्रथम तो मैं फर्स्ट इंडिया के चैनल का धन्यवाद करूंगा कि जिन्होंने दूसरी बार Sardarshahar में सर्वप्रथम चुनावी मुद्दे टंटोलने की कोशिश की है और आप यहाँ पधारे, आपका स्वागत है और भाई संजय जी का भी स्वागत करता हूँ। और रही बात मेरे साथी मित्रों की, मैं सुन रहा था, नगर का सभापति होने के नाते मैं उनको सिरे से नकारूंगा। और उपचुनाव में हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो हमसे वादे किए थे, और मैंने एक स्टेज से छोटी सी मांग की थी नगर पालिका को नगर परिषद में क्रमोन्नत करने की, और माननीय मुख्यमंत्री जी ने मेरी नगर पालिका को नगर परिषद में क्रमोन्नत कर दिया है। दूसरा, जो अभी आपने ट्रॉमा सेंटर का बताया, ट्रॉमा सेंटर की जगह भी निश्चित हो चुकी है, स्वीकृति भी आ चुकी है। जितने वादे माननीय मुख्यमंत्री जी ने किए थे वो सारे धरातल पे उतर रहे हैं। आईटीआई कॉलेज बन रहा है, महिला कॉलेज बन रहा है, ट्रॉमा सेंटर की तैयारी है। और जो मुख्य योजना राहत कैंप, उसमें आप स्वयं आपके पत्रकार महोदय समय समय पे बहुत जागरूक हैं और शहर में जो भी घटनाएं होती है फर्स्ट इंडिया पे सर्वप्रथम वो दिखाते भी हैं। तो इसलिए जो जो काम हो रहे हैं निश्चित रूप से Sardarshahar में हमने बहुत विकास के काम किए हैं और कर रहे हैं, और हमारी पार्टी निश्चित रूप से पुनः जीतने जा रही है और कांग्रेस में हमारे मुख्यमंत्री चौथी बार मुख्यमंत्री बनेंगे, ऐसी मुझे आशा है।
देखिए डिम्पल, ये कहना गलत नहीं है कि घोषणाएं तो हुई हैं, आईटीआई कॉलेज की हो, ट्रॉमा सेंटर की हो, या बहुत सी सौगातें जो कि सीएम अशोक गहलोत ने यहाँ पर दिए, धरातल पर उनका काम जारी है, ये कहना है पार्टी का। लेकिन जरा इनसे पूछिए और जनता से भी जानिए कि जो काम पहले हुए साढ़े चार साल के कार्यकाल में, उनकी उनसे उन्हें कितनी राहत मिली है, उनसे उन्हें क्या कुछ लाभ मिला है।
देखिए बिल्कुल तृप्ति, देखिए फर्स्ट इंडिया ग्राउंड जीरो पर आया है इसलिए ताकि चुनावी मुद्दे तो टटोलेगा ही, साथ ही साथ जनता को वाकई कौन से ऐसे मुद्दे थे जिन्होंने राहत दी। लेकिन एक और बात यहाँ पर मैं करना चाहूंगी कि इधर पक्ष और विपक्ष दोनों है, दोनों ही पार्टियां हैं। एक तरफ से ये कहना कि सारी जो घोषणाएं थी, जितनी भी बजट घोषणाएं की थी वो जमीनी स्तर पर लागू हुई थी, दूसरी तरफ ये कहना कि जमीनी स्तर पर लागू नहीं हुई है वो चीजें। दोनों ही आप में दोनों में ही बहुत ज्यादा गैप नहीं है, दोनों में बहुत ज्यादा दूरी नहीं है, तो एक दूसरे का जवाब दें तो बहुत पूरी तरीके से स्पष्ट रूप से दें कि वाकई कौन सी ऐसी चीजें हैं जो अभी तक जमीनी स्तर पर जनता ने नहीं देखी है।
जैसा कि अभी अध्यक्ष महोदय कह रहे थे, नगरपालिका के अध्यक्ष हैं, वो कह रहे थे कि नगरपालिका को क्रमोन्नत करके नगर परिषद बना दिया। इस प्रकार की सिर्फ घोषणा ही हुई है। आज दिन तक आप अभी नगरपालिका के आगे चले चले जाओ, उस पर लिखा है नगरपालिका Sardarshahar, नगर परिषद का आ, कोई आदेश ही जारी नहीं हुआ है सरकार की तरफ से। अधिशासी अधिकारी की जगह आयुक्त को लगा दिया, लेकिन आज तक उसका नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है कि नगर परिषद बन गई है। दूसरा, यहाँ पे अट्ठावन गाँवों को नहर से जोड़ने की घोषणा की थी, एक भी गांव में आज तक नहर नहीं पहुंची और न ही कोई ग्राउंड पे उसका सर्वे हुआ, न ही कोई आज दिन तक टेंडर जारी हुआ।
देखिए तृप्ति, इन दो क्वेश्चन पे सबसे पहले इन दो घोषणाओं पे मैं आगे वापस आऊंगी आपके पास। दो घोषणाएं जो कि उन्होंने अभी के अभी यहाँ पर बताई कि इन दो चीजों पर अब तक काम नहीं है। इन दो चीजों को जरा पूछिए कि वाकई एक तो नगर पालिका को लेकर और ग्रामीण स्तर पर क्या चीजें ऐसी है जो काम नहीं हो पाया अभी तक।
बिल्कुल, जो घोषणाएं अभी आपने मुझे बताई उसी को लेकर सामने से जवाब आया, तो मैं आपसे जानना चाहूंगी क्या कहेंगे इस जवाब पर कि नगर पालिका को नगर परिषद की जो बात की गई थी वो सच है या झूठ है?
वो एकदम में सच है, नगर परिषद बन चुका है। यदि नगर परिषद नहीं होता है तो एक सरकारी आदेश होता है। नगर परिषद में आयुक्त की नियुक्ति होती है वो एकदम में सरकारी नगर परिषद होने पर ही आयुक्त की नियुक्ति होती है, वरना ईओ की नियुक्ति होती है नगर पालिका में। और जो हमारे अभी अभी अधिकारी है वो आयुक्त आए हैं, तो कमिश्नर आए हैं, वो Sardarshahar के अंदर ये पहली बार हुई है, नगर परिषद हो चुकी है। ये बीजेपी वाले बौखलाए हुए हैं, इनके पास कोई नहीं है। हमारे चेयरमैन साहब है, सभापति महोदय हैं, वो एकदम राजकरण जी चौधरी बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं।
डीएलपी से आदेश है।
और
देखिए डिम्पल, लगातार जो आर पार की लड़ाई है वो यहाँ पर जारी है। कह सकते हैं कि जिस बात को हम बोल ही रहे थे कि यहाँ से ये कहना कि कथनी और करनी में फर्क है और कांग्रेस का ये कहना कि जितनी भी घोषणाएं हुई हैं सब धरातल पर है, ये तो है ही। जरा आप जनता से पूछिए कि जिन योजनाओं की बात कर रहे हैं क्या वो धरातल पर उन्हें लाभ दे रही है या नहीं दे रही।
देखिए बिल्कुल तृप्ति, यहाँ पे दोनों ही पार्टी अपनी अपनी बातें तो कर ही रही है, लेकिन जरा गली मोहल्लों की और शहरी विकास को लेकर भी यहाँ पर बातचीत कर लेते हैं कि अभी तक ऐसे कौन सा विकास है जो यहाँ पर यहाँ पर नहीं हुआ है। चाहे सड़कों को लेकर बात करें, गड्ढों को लेकर बात करें, नालियों की सफाइयों को लेकर बातचीत करें, इसको लेकर भी सरकार बातचीत कर रही है काम या नहीं कर रही है?
Sardarshahar के तो हालात ये हैं, पूरा जो है सारा शहर इस स्थिति में है, सारा शहर सड़ांध मार रहा है, हर जगह जो है कोई आदमी रोड पर जा नहीं सकता, सारा शहर खड्डों से भरा पड़ा है।
कानून व्यवस्था को लेकर यहाँ पर बातचीत की, साथ ही साथ ये भी बोला जो शहरी विकास है, सड़कों को लेकर हो, जगह जगह इतनी ऐसी हालत है कि लोग बाहर भी नहीं निकल पाते दुर्गंध की वजह से। कितनी सच्चाई इसमें, कितना झूठ है, जरा पूछिए तृप्ति।
बिल्कुल, ये बात तो जानने वाली है कि जिस शहरी विकास की ये बात कर रहे हैं उसको लेकर क्या जवाब देंगे, जिस गंदगी की ये बात कर रहे हैं क्या वो है, और अगर है तो उसका निस्तारण क्यों नहीं हो रहा?
देखिए, जैसे बात कही पहले घोषणा की, मुख्यमंत्री जी द्वारा जो घोषणा की गई है दो साल से, तो जो महिला महाविद्यालय की घोषणा की गई थी मुख्यमंत्री जी द्वारा, उस वो अस्थायी एस बी राजकीय महाविद्यालय के पीजी ब्लॉक में चल रही है। दूसरी एडीजे कोर्ट की घोषणा की गई थी, वो एडीजे कोर्ट बन के तैयार और चल रहा है। तीसरी घोषणा महिला महाविद्यालय का भवन बन रहा है, आईटीआई कॉलेज का विक्रमसरा रोड पर भवन बन रहा है। और खेल ग्राउंड की जो घोषणा की गई थी अभी बजट सत्र के अंदर, वो भी विक्रमसरा रोड पर जगह चिन्हित कर दी गई है।
नगर पालिका Sardarshahar में पचपन वार्ड है और पचपन वार्डों में लगातार रूप से नियमित रूप से सफाई हो रही है। सबसे बड़ा जो अधिकार लोगों को माननीय मुख्यमंत्री और Rajasthan सरकार मिलकर लोगों को दे रही है वो है लोगों के पट्टों का, लोगों को मालिकाना हक देने का। और सबसे उसके बाद एक बहुत बड़ी योजना धरातल पर लागू की है माननीय मुख्यमंत्री जी, वो है शहरी रोजगार गारंटी योजना, जिसमें जो गरीब स्तर के जीवन व्यापन करने वाले लोग और महिलाएं हैं, कम से कम Sardarshahar में सात सौ लेबर आज भी शहरी रोजगार गारंटी योजना में काम कर रही हैं और उसे दो सौ उनसठ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से पेमेंट किया जा रहा है।
ये कहना तो सही है कि लगातार जो आर पार की लड़ाई है ना वो यहाँ पर जारी है। विपक्ष ये कहता है कि हमने काम किया है, पक्ष ये कहता है कि हमने नहीं किया है। और जो गिनवाने की बात है योजनाओं की, तो कांग्रेस के पास में वो योजनाएं हैं जिन्हें वो गिनवा रहे हैं, चाहे वो रोजगार को लेकर हो, चाहे वो शहरी विकास को लेकर हो, लेकिन भाजपा के पास भी वो मुद्दे हैं जिनमें वो लूप होल्स बता रहे हैं कि सामने वाली पार्टी ने आखिर क्या काम नहीं किया।
देखिए बिल्कुल तृप्ति, दोनों ही पार्टी अपनी अपनी बात करी है, क्योंकि देखिए चुनावी साल है और ऐसे में सभी पार्टियों की अपनी अपनी कोशिश है कि अपने अपने चुनावी वादे, जुमले और यहाँ पर नारेबाजी या एक तरह से कह सकते हैं सभी चीजें यहाँ पर देखने को मिल रही है। लेकिन वाकई जनता के हित में, जनता को राहत देने वाले काम किसने कितने किए, अभी तक कुछ लोगों से बातचीत की है, आगे और भी लोगों से बातचीत करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है और लगातार जिस तरीके की बातचीत, जिस तरीके की आर पार की लड़ाई का सिलसिला जो यहाँ पर जारी था डिम्पल, वो अभी भी जारी रहने वाला है। लेकिन जानेंगे वो मुद्दे जिन्होंने जनता को राहत दी है। फर्स्ट इंडिया जमीनी हकीकत जानने यहाँ पर आया है और ये जानने आया है कि आखिर कौन से मुद्दों पर जनता वोट करने वाली है, तो जरा उनको जान लेते हैं, लेकिन सिर्फ एक लाइन में, क्योंकि हमने सारी बातें जो है वो यहाँ पर सुनी है और अब जानेंगे वो मुद्दा जिस पर ये जनता से वोट की अपील करेंगे।
देखिए बिल्कुल तृप्ति, यहाँ पर बातचीत करना चाहेंगे और एक मुद्दे में एक वो मुद्दा मैं यहाँ से जानना चाहूंगी जिस मुद्दे को लेकर इस बार वोट की अपील या वोट किस पार्टी को जाएगा, वो एक मुद्दा जरा मैं जानना चाहूंगी।
भारतीय जनता पार्टी ने धरातल पे बहुत काम करवाए और
चलिए, भाजपा ने धरातल पर बहुत काम किए, तृप्ति पूछिए जरा।
भाजपा ने धरातल पर बहुत काम किया, इसको लेकर भाजपा वोट मांगती है जनता से और आश्वस्त है कि जनता उन्हें वोट देगी। अगर मैं आपसे जानना चाहूं तो आप किसको वोट देंगे और कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर इस बार जनता वोट दे?
कुछ नहीं है, यहाँ लड़ाई लड़ेगा हनुमान बेनीवाल और आप यहाँ सैंतालीस हजार पचास हजार के करीब वोट लिए हमने और आपको यकीन के साथ कह सकते हैं कि Sardarshahar में बहुत बड़ा बदलाव आएगा। इन भूमाफियाओं से और इन भ्रष्टाचारियों से लोग तंग आ चुके हैं और आरएलपी यहाँ से सीट जीत कर Rajasthan में जरूर जाएगी। और एक मैडम एक बात, एक मैडम एक बात और आपसे कहनी है।
देखिए यहाँ पर थर्ड फैक्टर भी है, रुकिए रुकिए वापस आएंगे। थर्ड फैक्टर भी यहाँ पर है जिन जिनका ये कहना है कि भाई यहाँ पर ना कांग्रेस ना बीजेपी बल्कि आरएलपी आएगी। आरएलपी वो कार्य करेगी जिससे जनता को राहत मिलेगी। जरा पूछे डिम्पल।
बिल्कुल, जरा मुद्दे यहाँ पर और भी जानना चाहेंगे, यहाँ से शुरुआत करना चाहूंगी, क्या चाहते हैं इस बार, कौन से मुद्दे को लेकर इस बार वोट देगी जनता, क्या है, कौन सा खास मुद्दा?
सरदार शहर में बात करता हूँ मैं आपके यहाँ पे विकास के नाम पे वोट देगी।
कौन सा मुद्दा जिसको लेकर इस बार?
उन्होंने।
इस बार सबसे बड़ा मुद्दा है भूमाफिया इस शहर का।
देखिए भूमाफिया और विकास का मुद्दा यहाँ पर साफ तौर पे कहा जा रहा है कि जो एक तो भूमाफिया को लेकर और दूसरी बात जो यहाँ पर विकास हुआ है, विकास के मुद्दे पर इस बार भारतीय जनता पार्टी को वोट जाएगा। जरा पूछिए और क्या मुद्दे हैं ऐसे खास?
बिल्कुल, मेरे पास वो लोग मौजूद है जो किसी पार्टी से बिलोंग नहीं करते, तो मैं अगर आपसे जानना चाहूँ तो मुझे ये बताइए कौन सी पार्टी को वोट देंगे और किस मुद्दे पर देंगे?
हमारे यहाँ ईद का और कब्रिस्तान का मेन रास्ता है। दस वार्ड वहाँ नदी बनी हुई है, आप जाके देखो, नहर तिरी हुई है, वहाँ जाके देखो आप। कब्रिस्तान के लिए रास्ता हमें चेंज करना पड़ रहा है।
और कांग्रेसी वार्ड है, माइनॉरिटी का कांग्रेसी वार्ड है।
वो, वोट किसको देंगे फिर?
वार्ड नंबर भाजपा को देंगे।
आम जनता की अगर मैं बात करूं डिम्पल, तो आम जनता का कहना है जो किसानों के लिए, जो आम जनता के लिए राहत करेगा वोट उसी को मिलेगा। मिला जुला असर है, कांग्रेस और बीजेपी दोनों के लिए वोटर्स यहाँ पर हैं, लेकिन वोट उसी को मिलेगा जो विकास करेगा।
देखिए बिल्कुल तृप्ति, यहाँ से भी पूछना चाहेंगे कि भारतीय जनता पार्टी के पास ऐसे कौन से मुद्दे हैं जो मुद्दे कांग्रेस के पास नहीं और उसी को लेकर आगे काम करेगी पार्टी?
विधानसभा चुनाव के लिए मुद्दे बहुत हैं। नरेंद्र मोदी की सरकार ने जो नौ साल का कार्यकाल रहा है, बहुत सी उपलब्धियां हैं। उन उपलब्धियों को लेके हम जनता के बीच में जाएंगे, चाहे वो आर्टिकल 370 हो, पैंतीस ए हो, राम मंदिर का मुद्दा हो, चाहे वो तीन तलाक का मुद्दा हो, बहुत से मुद्दे हैं।
देखिए तृप्ति, तमाम तरह की बातें यहाँ पर सुनने को मिल रही है, कई तरह के मुद्दे सामने आ रहे हैं कि जो महंगाई राहत कैंप चल रहे हैं वो सिर्फ जुमलेबाजी है, जनता को उससे कोई राहत नहीं पहुंच रही। भ्रष्टाचार, भूमाफिया और बिजली रियायतों की जो बातें की जा रही है, वाकई बिजली बिलों में बढ़ोतरी हुई है, कोई घटोतरी नहीं हुई है। जरा पूछिए इस पर क्या जवाब देना चाहेंगे।
बिल्कुल जवाब भी इनसे मांगेंगे, लेकिन फिलहाल जान लेते हैं वो मुद्दा जिसको लेकर इस बार कांग्रेस आश्वस्त है और जनता से वोट मांगने वाली। क्या कहेंगे इस बार कौन से मुद्दे पर वोट है?
अरे मुद्दो सात बार कांग्रेस जीती है, एक बीजेपी जीती है, मुद्दो सो बढ़िया है, बढ़िया बढ़िया काम हो रहा है, बढ़िया युवा हमारा एमएलए मिले है जो शानदार काम कर रहे
बढ़िया काम हो रहा है, उसको लेकर कांग्रेस को वोट मिलेगा। अगर मैं आपसे जानना चाहूँ तो इस बार कौन सी पार्टी को वोट?
मेरा वोट आरएलपी को होगा।
क्या कुछ, क्या काम, कैसे काम किया आरएलपी ने जो उसको लेकर वोट देंगे?
किसान किसान हित में काम कर रही है आरएलपी।
चलिए अगर आपसे जानना चाहूँ तो इस बार किस पार्टी को वोट?
बीजेपी को देंगे वोट।
पहले एक ड्रेनेज योजना आई थी जो अभी मैं सब सत्ताईस साल का था तब शुरू हुई थी, आज मैं पैंतीस साल का हूँ, आज तक पूरी नहीं हुई है, मिट्टी में दबा दी गई है।
चलिए बहुत बड़ा सवाल जो है वो यहाँ पर जनता की ओर से आ रहा है और उसका जवाब मैं कांग्रेस से ही चाहूंगी। ड्रेनेज योजना जो थी वो आज तक यहाँ पर धरातल पर क्यों नहीं आई है?
किसने कहा धरातल पे नहीं आई है?
जनता का कहना है, आप ही की जनता जो यहाँ मौजूद है।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ड्रेनेज का काम बराबर चल रहा है यहाँ पे।
अच्छा, कितना प्रोसेसिंग में है?
लंबी योजना है, बहुत करोड़ों रुपए की योजना है और पूरा बहुत बड़ा शहर है। आउटर में सारी जगह ड्रेनेज का सारा काम कंप्लीट हो गया, मेन मार्केट में अभी चल रहा है। और मैं इन सबको, मेरे विरोधियों को मैं पूछना चाहता हूँ कि यहाँ कितने चुनाव हुए हैं, बीजेपी सिर्फ एक बार जीती है, तो जनता ही तो तय करती है लोकतंत्र में।
ये बताइए, एक योजना को आने में सात से आठ साल लगते हैं।
देखिए मैडम, मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि आज से 10 साल पहले आर यू I D P की योजनाएं आई थी और हमारे माननीय विधायक मोहनलाल जी शर्मा उसको लेके आए थे। और अब वर्तमान में वर्तमान में एल एन टी कंपनी जो पाइपलाइन डालने का काम कर रही है, हमारे पूरे शहर के सौंदर्यकरण को बिगाड़ के रख दिया है। टूटी सड़कों का मामला साथीगण बता रहे हैं, यह निश्चित रूप से एल एन टी वालों ने तोड़ा है और चार दिन पहले हमने मीटिंग बुला के उनको नोटिस भी दिए हैं आगामी दो महीने में पूरे शहर की सड़कें रिपेयरिंग करेंगे, हम विश्वास भी दिलाते हैं।
देखिए, लगातार जो मुद्दे हैं डिम्पल वो सभी के पास है, आम जनता के पास भी अपना मुद्दा है कि किस पार्टी को वोट देंगे और क्यों देंगे। तो लगातार इनसे हम ये बात जान रहे हैं। आप जरा पूछिए जनता से कि इस बार वोट जो देंगे वो कौन से विकास कार्य पर देंगे।
देखिए बिल्कुल तृप्ति, तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं, इनसे भी पूछना चाहेंगे कि क्या इस बार ऐसा मुद्दा होने वाला है जिसको लेकर भाजपा आश्वस्त है और आगे उसको लेकर काम भी करेगी?
मैडम मैं आपको बताऊं कि Sardarshahar क्षेत्र है जो कृषि पर आधारित है, पूरा जो क्षेत्र है हमारा पूरा ट्यूबवेल का बेल्ट है और पिछले 30 वर्षों से जब जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है थोड़ा बहुत बिजली पर काम हुआ है, बाकी यहाँ पर बिजली पर बिल्कुल भी काम नहीं हुआ है।
जो युवा पीड़ित हैं, आज Rajasthan में सबसे ज़्यादा पेट्रोल डीजल सबसे ज़्यादा महंगी रेट पे मिल रहा है। और दूसरी बात, जो गरीब आदमी है खाद्य सुरक्षा में उसका नाम नहीं जुड़ रहा है और जो सरकार दो रुपये किलो गेहूँ देती थी वो भी सरकार ने बंद कर दी है।
चलिए देखिए, तमाम तरह की चीजें जो यहाँ पर तृप्ति सामने आ रही है, कई तरह की चीजें, चाहे घोषणाओं को लेकर बातचीत करो, जनता को राहत किसने दी उसको लेकर भी बातचीत, कहीं का कहीं आप ये कहना है कि घोषणाएं हुई हैं तो इधर विपक्ष का ये कहना है कि घोषणाएं तो हुई है लेकिन जमीनी स्तर पर लागू नहीं हुई। लेकिन फर्स्ट इंडिया ग्राउंड जीरो पर इसलिए उतरा ताकि वो चुनावी मुद्दे भी टटोले, साथ ही साथ वो चीजें भी जाने जो वाकई जनता को राहत दे रही है या फिर सिर्फ घोषणा घोषणाएं हो रही है और वाकई जमीनी स्तर पर वो चीजें देखने को नहीं मिल रही है।
बिल्कुल, सारी पार्टी यहाँ पर मौजूद है जो कि आगे काम करने वाली है, वो जनता यहाँ पर मौजूद है। जनता से भी फर्स्ट इंडिया ने बातचीत की, उन योजनाओं के बारे में जनता ने बताया जिनके बारे में अभी तक काम नहीं हुआ और उम्मीद है कि आगे हो जाए, और वो बातें भी बताई कि आखिर आगे वोट किसको देने वाली है, क्योंकि बहुत से मुद्दे जनता के पास है। किसी के पास महंगाई का मुद्दा है कि भाई महंगाई कम हुई है तो कांग्रेस को देंगे, किसी के पास भ्रष्टाचार का है कि भ्रष्टाचार बहुत ज्यादा है तो वो कम हो इसलिए बीजेपी पर विश्वास जताएंगे। तो ये देखना बहुत सही होगा कि इस सीट पर, जो कि कांग्रेस की एक विश्वसनीय सीट कही जाती है, इस पर आगे भाजपा की क्या कुछ रणनीति रहने वाली है और बाकी पार्टीज यहाँ पर क्या कुछ काम करने वाली है, उसी को लेकर आगे जो तस्वीर है वो साफ होगी।
बिल्कुल, तो अभी तक के लिए हमें दीजिए इजाजत, मिलते हैं अगले एपिसोड में। अभी हमारा सफर जारी है, तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।